Hello everyone, welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम अपने इस वीडियो में GIC LECTURER जिसमें 40 क्वेश्चन samanya adhyayan के आने हैं, उसी से रिलेटेड ये वीडियो है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही यूजफुल है। तो ये वीडियो बिना स्किप किए हुए कंप्लीट वॉच करिए, जिससे आपको एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मिल सके। तो चलिए चलते हैं, आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे रेलवे बोर्ड का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया? इसका राइट आंसर है option number A Sunil Sharma. हाल ही में सुनील शर्मा को रे, रेलवे बोर्ड का नया चेयरमैन नियुक्त किया है। किसके स्थान पर? वी के यादव जी के स्थान पर। रेशमा मरियप्पन रेशमा मरियप्पन राय ये कौन है? यह देश की सबसे युवा पंचायत अध्यक्ष हैं। वहीं आर्या राजेंद्रन ये देश की सबसे युवा मेयर बनी हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे steel authority of India limited यानी सेल का चेयरमैन नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर है option number A Soma Mandal. Anil Kumar Chaudhary के स्थान पर सोमा मंडल को सेल का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। उदय शंकर, इनका संबंध किससे है? ये फिक्की के हेड हैं। फिक्की के हेड कौन है? उदय शंकर। वहीं सी आई आई सी आई आई यानी भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष उदय कोटक जी हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोपली जल विद्युत परियोजना का संबंध किस राज्य से है? इसका राइट आंसर है option number C Assam. Kopili जल विद्युत का परियोजना का संबंध यह असम राज्य से है। असम के किस नदी पर? ब्रह्मपुत्र नदी पर। और ब्रह्मपुत्र नदी पर ही सबसे लंबा, भारत का सबसे लंबा रोपवे किस नदी पर है? ब्रह्मपुत्र नदी पर। और इसी पर राष्ट्रीय जल जलमार्ग संख्या टू भी है। भूपेन हजारिका पुल ये असम व अरुणाचल प्रदेश के मध्य स्थित है। कौन सा? भूपेन हजारिका पुल किस नदी पर बनाया गया है? लोहित नदी पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका की प्रतिनिधि सभा का स्पीकर किसे चुना गया है? इसका राइट आंसर है option number C Nancy Pelosi को। हाल ही में नैन्सी पेलोसी को अमेरिका की प्रतिनिधि सभा का स्पीकर चुना गया है। हाल ही में अमेरिका में 20 जनवरी को राष्ट्रपति के रूप में किसे शपथ दिलाई गई है? तो जो बाइडन। जो बाइडन को अमेरिकी प्रेसिडेंट के रूप में शपथ दिलाई गई है। और यहाँ के उपराष्ट्रपति कौन है? भारतीय मूल की कमला हैरिस हैं। और प्रेजेंट टाइम में यहाँ के जो वित्त मंत्री हैं वो कौन है? जेनेट एलन। जेनेट एलन ये अमेरिका की वित्त मंत्री हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रिटेन की महारानी ने किस खिलाड़ी को नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित की है? इसका राइट आंसर है option number B Lewis Hamilton. हाल ही में ब्रिटेन की महारानी के द्वारा लुइस हैमिल्टन को नाइटहुड की या नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया। जो लुइस हैमिल्टन है ये मर्सिडीज के क्या है या मर्सिडीज गाड़ी को ड्राइव करते हैं और लुइस हैमिल्टन को ही बी बीबीसी के द्वारा sports person of the year चुना गया है या फिर sports person of the year का अवार्ड किसको दिया गया है? लुइस हैमिल्टन को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिमुक किस वंश का संस्थापक था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सातवाहन। सिमुक या सातवाहन वंश का संस्थापक था। वहीं चोल वंश का संस्थापक कौन था? विजयालय। चोल वंश का संस्थापक विजयालय तथा चेर वंश का संस्थापक उदवंजेराल था। कौन था? उदिवंजेराल ये चेर वंश का संस्थापक था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एक सही सुमेलित नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सलीम चिश्ती की दरगाह। सलीम चिश्ती की दरगाह यह दिल्ली में नहीं बल्कि कहाँ पर स्थित है? यह फतेहपुर सीकरी में। दिल्ली में ना होकर ये कहाँ पर स्थित है? फतेहपुर सीकरी में स्थित है। वहीं कबीर की समाधि ये मगहर में है। गोविंद गोविंद देव मंदिर ये कहाँ पर है? वृंदावन में है। और बौद्ध उस स्तूप ये कुशीनगर में है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध हल्दी घाटी की लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। प्रसिद्ध हल्दी घाटी की लड़ाई यह पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को लड़ी गई थी। वहीं पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को यह पानीपत का द्वितीय युद्ध लड़ा गया था तथा सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी को चतुर्थ मैसूर युद्ध, इस युद्ध में टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी। किसकी मृत्यु हो गई थी? टीपू सुल्तान की मृत्यु किस युद्ध में हुई थी? तो चतुर्थ मैसूर युद्ध में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आराम हराम है का नारा किसने दिया था? इसका राइट आंसर है option number B Jawaharlal Nehru. आराम हराम है का नारा यह जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दिया गया था। वहीं सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिल्ली चलो का नारा, महात्मा गांधी के द्वारा करो या मरो का नारा तथा बाल गंगाधर तिलक के द्वारा स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, ये नारा किसके द्वारा दिया गया था? बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। तो इस, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन शुक्ल यजुर्वेद की संहिता है? कौन शुक्ल यजुर्वेद की संहिता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए वाजसनेयी। वाजसनेयी यह शुक्ल यजुर्वेद की संहिता है। यजुर्वेद को टू पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक शुक्ल यजुर्वेद और दूसरा क्या है? कृष्ण यजुर्वेद। कृष्ण जो शुक्ल यजुर्वेद है वो केवल किसमें है? वो केवल पद्य में है। वहीं कृष्ण यजुर्वेद ये गद्य एवं पद्य दोनों में मिलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए जाने के बारे में जानकारी किस लेख से मिलती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अयोध्या लेख से। किस लेख से मिलती है? अयोध्या लेख से। अयोध्या लेख से जानकारी मिलती है कि पुष्यमित्र शुंग यह दो बार अश्वमेध यज्ञ करवाए थे। कभी-कभी इस क्वेश्चन को ऐसे भी पूछ लेता है कि दो बार अश्वमेध यज्ञ किस शासक के द्वारा कराया गया था, तो वो, वो क्या होगा? पुष्यमित्र शुंग। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रसिक प्रिया निम्नलिखित में से किसकी रचना है? इसका राइट आंसर है option number D, Keshavdas. Rasik Priya या केशवदास की महत्वपूर्ण रचना है। वहीं ध्रुवदास, ध्रुवदास के द्वारा भगत नामावली तथा नामादास के दा, नाभादास के दास भक्तमाल, वहीं रसखान के द्वारा सुज, सुजान रसखान व प्रेम वाटिका लिखा गया था। क्या रसखान की प्रमुख रचना कौन सी है? सुजान रसखान व प्रेम वाटिका, ये किसकी रचना है? रसखान की प्रमुख रचना है। तथा रसिक प्रिया ये केशवदास की रचना है। इसका राइट आंसर क्या होगा? Option number D. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में कौन सही नहीं है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, काली मिट्टी को स्थानीय भाषा में रेंगुर कहा जाता है। इसके, इसके अनुसार रेंगुर मिट्टी अनिवार्य रूप से एक परिपक्व मिट्टी होती है। ऑप्शन नंबर सी है, काली मिट्टी में नमी धारण करने की क्षमता अधिक होती है। एंड ऑप्शन नंबर डी है, काली मिट्टी हिमालय क्षेत्रों में पाई जाती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि काली मिट्टी जो है वो हिमालयी क्षेत्र में ना होकर कहाँ पे पाई जाती है? भारत के दक्कन क्षेत्र में या दक्षिणी क्षेत्र में पाई जाती है। भारत के दक्कन पठार में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? काली मिट्टी। इस मिट्टी में लौह की मात्रा सर्वाधिक होती है और काली मिट्टी में ही कौन सी खेती की जाती है? कपास की खेती। काली मिट्टी में ही या कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी काली मिट्टी मानी जाती है। इसका नाम पता ही है कि ये रेंगुर, या स्थानीय भाषा में इसे रेंगुर बोला जाता है। और इसमें किसकी मात्रा अधिक होती है? लौह अंश की मात्रा सबसे अधिक किस मिट्टी में होती है? कपास या काली मिट्टी में होती है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भारत के निम्नलिखित नदियों में से कौन पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ताप्ती नदी। ताप्ती नदी यह मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुल्ताई नगर से निकलती है। कहाँ से? मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुल्ताई नगर से ताप्ती नदी निकलती है। भारत में दो इंपॉर्टेंट नदियां हैं, वैसे तो कई हैं, लेकिन एक तो साबरमती नदी, माही नदी, नर्मदा नदी और ताप्ती नदी, ये चारों नदियां जो हैं वो, वो क्या कहाँ पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हैं या फिर अरब सागर में अपना जल गिराती हैं। बाकी की जितनी नदियां हैं जैसे कावेरी हो गया और क्या हो, महानदी हो गया, गोदावरी हो गया, कावेरी हो गया, जितनी भी ये नदियां हैं ये बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती हैं। तो कई बार ये भी क्वेश्चन पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदियां हैं जो पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हैं, तो उसमें नर्मदा, ताप्ती या फिर माही, साबरमती, इस टाइप के आंसर आपको देखने को मिलेंगे। और कई बार इस क्वेश्चन को ऐसे भी पूछते हैं कि कौन सी नदियां हैं जो डेल्टा नहीं बनाती हैं, तो जो भी नदियां पश्चिम की साइड अपना जल गिराती हैं वो डेल्टा नहीं बनाती हैं, वो क्या बनाती हैं, एस्चुरी बनाती हैं। और जो नदियां बंगाल की खाड़ी में अपने जल को गिराती हैं वो नदी क्या बनाती हैं, डेल्टा बनाती हैं। और विश्व का सबसे बड़ा जो डेल्टा है वो सुंदरवन का डेल्टा है, जो गंगा और ब्रह्मपुत्र के जो नदी है वहाँ मुहाने पे आपको देखने को मिलेगा। कहाँ पे है, पश्चिम बंगाल में है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी ताप्ती नदी। ताप्ती नदी यह पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है, कहाँ से निकलती है, मध्य प्रदेश से निकलती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनस्पति जलवायु का सही सूचक है, यह कथन संबंधित है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कोपेन। किसके द्वारा यह कथन, किससे, जर्मन वन, जर्मन वनस्पति विज्ञानी व्लादिमीर कोपन के द्वारा यह कहा गया है कि वनस्पति जलवायु का सही सूचक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी गिब्सन मरुस्थल ब्राजील। एक और ये मरुस्थल दिया गया है और ये देश का नाम सो, सोनोरन मरुस्थल ये संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। तकला मकान ये चीन में स्थित है। कराकुम मरुस्थल ये तुर्कमेनिस्तान में स्थित है। वहीं जो गिब्सन मरुस्थल है ये ब्राजील में ना होकर कहाँ पे है, ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। गिब्सन मरुस्थल ये कहाँ पर स्थित है, ऑस्ट्रेलिया में। इसलिए इसका इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वेज नहर के बन जाने के पश्चात भारत और यूरोप के मध्य की सामुद्रिक दूरी में कितनी कमी आई है? स्वेज नहर के बनने के बाद जो भारत और यूरोप के मध्य की दूरी है उन दूरी में कितनी कमी आई है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सात हज़ार किलोमीटर। स्वेज नहर के बन जाने के बाद भारत व यूरोप के मध्य की दूरी में जो है सात हज़ार किलोमीटर की कमी आई है। कितने किलोमीटर की? सात हज़ार किलोमीटर की कमी आई। पहले जो यूरोप के लोग थे वो भारत आने के लिए क्या करते थे, पूरा ऑस्ट्रेलिया घूमते थे। ऑस्ट्रेलिया यहाँ से केप ऑफ गुड होप से होते हुए तब यहाँ इधर आके भारत आते थे। लेकिन जब स्वेज नहर बन गया, यहीं पे स्वेज नहर, ये लाल सागर है और यहाँ पे क्या है, भूमध्य सागर, तो इसी दोनों को जोड़ने के लिए यहाँ पे यूरोप पूरा है, तो इसी दोनों को जोड़ने के लिए स्वेज नहर बनाया गया था। स्वेज नहर से समुद्री यातायात कब स्टार्ट हुआ था? 1869 में ये स्वेज नहर से समुद्री यातायात स्टार्ट हो गया था। ये स्वेज नहर जो है वो भूमध्य सागर व लाल सागर को जोड़ता है। स्वेज नहर वर्तमान में, मतलब इस नहर पर वर्तमान में किस देश का आधिपत्य है? तो मिस्र देश का। किसका है? यहीं पे मिस्र देश स्थित है, यहाँ पे मिस्र देश स्थित है और यहाँ पे, यहाँ पे मिस्र है और स्वेज नहर पर किसका अधिकार है? मिस्र का अधिकार है। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
निम्नलिखित देशों में कौन सा विश्व में आयोडीन का अग्रणी उत्पादक है? किसका? आयोडीन का अग्रणी उत्पादक है। इसका राइट आंसर है option number C Chile. Chile जो है वो आयोडीन का अग्रणी उत्पादक है। चिली यह दक्षिणी अमेरिकी एक देश है और इसकी जो कैपिटल है वो क्या है? सैंटियागो। इसकी कैपिटल सैंटियागो है। चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा जानवर बिना पानी पिए सबसे लंबी अवधि तक रह सकता है? ये क्वेश्चन कई बार यूपी पीसीएस के द्वारा पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा जानवर बिना पानी पिए सबसे लंबी अवधि तक रह सकता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कंगारू चूहा। जो कंगारू चूहा है वो बिना पानी पिए सबसे ज़्यादा समय तक रह सकता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity यानी एनसीएमबी किस शहर में स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जामनगर में। भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity यह जामनगर यानी गुजरात के जामनगर में स्थित है। और भारत का समुद्री राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पर स्थित है? कच्छ की खाड़ी, गुजरात के कच्छ की खाड़ी में भारत का एकमात्र समुद्री राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डचग्राम राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, हंगुल या फिर कश्मीर स्टैग। कश्मीर स्टैग के कारण डचग्राम नेशनल पार्क यानी डचग्राम राष्ट्रीय उद्यान क्या है, संबंधित है। जम्मू कश्मीर में डचग्राम राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में पाया जाता है? जम्मू कश्मीर में पाया जाता है। और इसके अलावा अगर पूछे जम्मू कश्मीर में इसके अलावा कौन सा नेशनल पार्क है, तो Kishtwar national park, Salim Ali national park और लद्दाख में जो है हेमिस नेशनल पार्क स्थित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, एम्स्टर्डम में। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय यह एम्स्टर्डम में स्थित है। इसकी स्थापना कब की गई थी? सत्रह उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। ग्रीन पीस की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में कनाडा के वैंकूवर में की गई थी। यह पर्यावरण के क्षेत्र में काम करने वाली एक एनजीओ है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन पर भारत की प्रथम राष्ट्रीय कार्य योजना कब लो, लोकार्पित की गई थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 30 जून 2008 को जलवायु परिवर्तन पर भारत की प्रथम राष्ट्रीय कार्य योजना लोकार्पित की गई थी। कब की गई थी? 30 जून 2008 को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय विकिरणों में से किसकी ऊर्जा अधिकतम होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यक्ष किरणों की। किसकी? ऑप्शन नंबर डी यक्ष किरणों की ऊर्जा जो है अधिकतम होती है। अगर ऊर्जा के रूप में देखा जाए कि सबसे अधिक ऊर्जा किसकी होती है तो गामा किरण, गामा किरण है, इसकी ऊर्जा सर्वाधिक होती है। इसके बाद है यक्ष किरण, दूसरे नंबर पर कौन सा है? यक्ष किरण। थर्ड नंबर पे कौन सा है? पराबैंगनी किरण या फिर अल्ट्रावायलेट रेज। और फोर्थ नंबर पे है दृश्य या विजिबल रेज, जो है दृश्य या विजिबल रेज। और फिफ्थ नंबर पर है अवरक्त या फिर इंफ्रारेड, अवरक्त या फिर इंफ्रारेड। और जो सिक्स नंबर पर है वो माइक्रोवेव, ऊर्जा के मामले में सिक्स नंबर पर है माइक्रोवेव। एंड लास्ट में कौन सा है? रेडियो वेव, लास्ट में रेडियो। अगर इसको ऐसे भी पूछ सकता है कि सबसे अधिक ऊर्जा किसमें है तो गामा में, और सबसे कम ऊर्जा किसमें है तो रेडियो वेव में सब सबसे कम ऊर्जा होती है। लेकिन क्योंकि इस जो ऑप्शन है उसमें गामा नहीं प्रेजेंट है, कौन सा प्रेजेंट है तो यक्ष किरणें प्रेजेंट है, तो इस दिए गए विकल्पों में सही आंसर क्या होगा? Option number D. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेफीन होता है। ऑप्शन नंबर ए है कार्बन की मिश्र धातु, ऑप्शन नंबर बी है कार्बन का नैनो प्रतिरूप, ऑप्शन नंबर सी है कार्बन का समस्थानिक एंड ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कार्बन का नैनो प्रतिरूप, ग्रेफीन या कार्बन का नैनो प्रतिरूप होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय, स्वतंत्रता, समानता, भ्रातृत्व का उसी क्रम में उल्लेख किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भारत के संविधान की प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय, वो न्याय कौन से हैं? सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक, तीन प्रकार के न्याय तथा स्वतंत्रता, पांच प्रकार की स्वतंत्रता, विचार की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, विश्वास की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता एवं उपासना की स्वतंत्रता, ये पांच प्रकार की स्वतंत्रता तथा समानता, दो प्रकार की समानता कौन सी है? प्रतिष्ठा की समानता एवं अवसर की समानता। वहीं एक प्रकार के बंधुत्व कौन सा है? भ्रातृत्व, एक प्रकार के बंधुत्व वो कौन सा है? भ्रातृत्व। इसका उल्लेख संविधान के प्रस्तावना में किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एक संविधानेतर संस्था है, यानी निम्नलिखित में किसका संविधान में वर्णन नहीं किया गया? संविधानेतर का मतलब है कि संविधान में इस संस्था का वर्णन नहीं किया गया है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी नीति आयोग। नीति आयोग यह संविधानेतर संस्था है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है नीति आयोग का? National Institute for Transforming India. इसको कब स्टैब्लिश किया गया था? फर्स्ट जनवरी 2015 को। फर्स्ट जनवरी 2015 को योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग को स्टैब्लिश किया गया था। प्रेजेंट टाइम में इसके चेयरमैन या इसके चेयरमैन प्रधानमंत्री होते हैं और प्रेजेंट टाइम में नरेंद्र मोदी जी हैं। और इसके उपाध्यक्ष कौन हैं? प्रेजेंट टाइम में नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार और सीईओ अमिताभ कांत हैं। प्रेजेंट टाइम में नीति आयोग के सीईओ कौन है? अमिताभ कांत है।
वहीं जो संघ लोक सेवा आयोग है, संघ लोक सेवा, इसका आर्टिकल 315, आर्टिकल 315 में वर्णन किया गया। निर्वाचन आयोग इसका आर्टिकल 324 में वर्णन किया गया तथा वित्त आयोग इसको किस आर्टिकल में? आर्टिकल 280 में वित्त आयोग का वर्णन किया गया है। और नीति आयोग इसका किसी आर्टिकल में वर्णन नहीं किया गया, यानी यह एक संविधानेतर संस्था है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम संसदात्मक सरकार किस देश में आरंभ की गई थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, ग्रेट, ग्रेट ब्रिटेन में, यानी यूके में सर्वप्रथम संसदात्मक सरकार की स्थापना की गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके संबंध में राज्यसभा का अनन्य अधिकार है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, एक नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन हेतु संस्तुत करना। आर्टिकल 312 एक नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन हेतु संस्तुत करना यह राज्यसभा का अनन्य अधिकार है। किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 313, सॉरी आर्टिकल 312 के तहत राज्यसभा को यह अनन्य अधिकार दिया गया है कि वह किसकी वो करें, एक नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन हेतु संस्तुत कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिना अनुमति के कितने दिन कितने दिन तक संसद से अनुपस्थित रहने पर किसी सांसद को अयोग्य घोषित किया जा सकता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 60 दिनों तक। कितने दिन तक? 60। आर्टिकल 101(4 में संसद के किसी सदस्य की सदस्यता तब समाप्त समझी जाती है जब वह 60 दिन की अवधि तक सदन की अनुज्ञा के बिना उसके सभी अधिवेशनों में अनुपस्थित रहता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन लॉरेंज वक्र द्वारा मापा जाता है? लॉरेंज वक्र द्वारा मापा जाता है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किससे है? इकोनॉमिक्स रिलेटेड ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत बार पूछा गया है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, आय की विषमता। किससे? आय की। अमेरिकी अर्थशास्त्री मैको लॉरेंज के द्वारा लॉरेंज वक्र खोज, लॉरेंज वक्र बताया गया। ये लॉरेंज वक्र किससे क्या ज्ञात करता है? आय की विषमता ज्ञात करता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नगरीय क्षेत्रों में बीपीएल परिवारों की पहचान के लिए निम्नलिखित में कौन सी समिति की गठन की गई थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, हाशिम समिति। नगरीय क्षेत्रों या फिर शहरी क्षेत्रों में बीपीएल परिवारों की पहचान के लिए हाशिम समिति की गठन की गई थी, या हाशिम हाशिम की अध्यक्षता में एक समिति की गठन की गई थी जिसे हाशिम समिति के नाम से जाना जाता है, और इसके द्वारा वर्ष 2012 में अपनी रिपोर्ट दी गई थी। कब दी गई थी? वर्ष 2012 में अपनी रिपोर्ट दी गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक गांव की संकल्पना का विकास आधारित है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, परिवहन एवं संचार का विकास। वैश्विक गांव की संकल्पना जो है ये परिवहन एवं संचार के विकास पर आधारित है। वैश्विक गांव की भविष्यवाणी किसके द्वारा की गई थी? मैक्स मैलुहान के द्वारा वैश्विक गांव की भविष्यवाणी की गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में किसमें महिला साक्षरता दर सबसे कम है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, श्रावस्ती। जनगणना दो हज़ार जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जिले की जो महिला साक्षरता दर है वो सबसे कम है। कितनी है? 38.8%। वहीं अगर पूछे कि उत्तर प्रदेश के जनपदों में किसमें महिला साक्षरता सब सर्वाधिक है तो कानपुर नगर। जो कानपुर नगर है यहाँ पर महिला साक्षरता दर सर्वाधिक है, कितनी है? 75.1%, 75.1% यहाँ की साक्षरता दर है। अगर सबसे ज़्यादा पूछती है तो कानपुर नगर और अगर सबसे कम पूछता है तो श्रावस्ती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नॉर्मन बोरलाग को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, शांति के क्षेत्र में। नॉर्मन बोरलाग इनका संबंध कृषि से है, क्योंकि कृषि के क्षेत्र में कोई भी नोबेल प्राइज नहीं दिया जाता है, तो किसके किसमें दिया गया इनको? तो शांति के क्षेत्र में नॉर्मन बोरलाग को नोबेल प्राइज दिया गया। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, ज़्यादातर बच्चे इसको जो नहीं एकदम क्लियर रहते हैं वो कृषि मार्ग के चले जाते हैं या कृषि पर टिक करके चले जाते हैं, जो गलत आंसर है, क्योंकि कृषि के क्षेत्र में कोई भी नोबेल प्राइज नहीं दिया जाता है। जो नॉर्मन बोरलाग है इनको शांति के क्षेत्र में नोबेल प्राइज दिया गया है। हमारा लास्ट क्वेश्चन है, a brief history of times, a brief history of times नामक पुस्तक किसने लिखी है? इसका राइट आंसर है option number A, Stephen Hawkins. Stephen Hawkins के द्वारा a brief history of times नामक पुस्तक लिखी गई है। फ्रेंड, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching my video. जय हिंद।